कल तो अजूबा हो गया भाई। आप बोलोगे कैसा अजूबा? नमस्कार, मेरा नाम दयाशंकर ओझा है, आप देख रहे हैं दयाशंकर ओझा चैनल। आखिरकार काजल को समझ में आ गया कि खेसारी के बिना उनका चलने वाली नहीं है। जी हाँ, आपको बता दूं कि काजल राघवानी ने खेसारी लाल के रील्स पे कमेंट किया है। आप बोलोगे क्या बोल रहे हो भाई? हाँ देखो स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ। कल खेसारी लाल यादव और यामिनी सिंह एक लंदन से रील्स बना के डाले थे और उस पर काजल राघवानी जी ने कमेंट किया है। और ये कमेंट करने के बाद आप जानते ही हो फैंस तो हैं ही, फैंस की एक्टिविटी, फैंस ने तुरंत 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 स्क्रीनशॉट लिया, एक ने नहीं लिया, कईयों ने लिया और धड़ाधड़ धड़ाधड़ व्हाट्सएप में मुझे लोग भेजने लगे और बाकी लोगों को भी भेजा होगा। तो दोस्तों कहीं ना कहीं आप समझ गए होंगे कि काजल राघवानी को ये तो एहसास हो गया कि जो उन्होंने किया है वो गलत किया है। I mean to से कि डिसीज़न बहुत गलत था। उनको लगा था कि खेसारी छोड़ने के बाद भी मैं इस्टेब्लिश हो जाऊंगी, मेरा ऐसा फ़ैन बेस है मार्केट में, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और क्या मिला कि फिल्में तो कर रही है, छोटे मोटे गाने भी कर रही है, लेकिन वो फ़ैन बेस जो खेसारी जी के साथ रहने पे मिलता था वो नहीं मिल रहा है। मतलब फैंस जो है काजल को अकेले देखना पसंद नहीं करते हैं, वो जोड़ी में देखना पसंद करते हैं, वो भी खेसारी जी के साथ करते थे। I mean to से अभी तो कुछ किसी फैन से पूछो तो वो गुस्सा करते हैं, बोलते हैं नहीं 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 काजल नहीं चाहिए। तो क्या कहना है कमेंट जरूर कीजिएगा, आपका कमेंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और ये अपडेट था इसलिए सोचा कि दे दूँ। मेरा नाम दयाशंकर ओझा है और मैंने इंस्टाग्राम का लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, अगर कुछ बातें करनी है तो जुड़ जाओ मेरे से।